हेलो स्टूडेंट्स, आज हम फ़ोर्थ क्लास EVS का chapter number three let's have fun let's play games chapter start करेंगे। मतलब इस वाले चैप्टर में हम Games के बारे में स्टडी करेंगे कि कौन-कौन से Games हम नॉर्मली देखते हैं, Games से क्या बेनिफिट है, इंडोर Games क्या होते हैं, आउटडोर्स Games, आउटडोर Games क्या होते हैं, गेम के रूल्स फॉलो करना क्यों कंपलसरी है और कौन से गेम के कौन से रूल्स होते हैं। कुछ चीज़ें ये हमें जानने को मिलेगी, थोड़ा-थोड़ा सा इनिशिएशन अपने को Games के बारे में जानने को मिलेगा। देखते हैं। We all eagerly wait for our games period, isn't it? जब हम स्कूल में जाते हैं तो गेम के पीरियड का हम वेट करते रहते हैं कि हमारे गेम का पीरियड आना चाहिए, आना चाहिए, कब आएगा। और जब गेम का पीरियड आता है ना तो गेम के पीरियड में हम बहुत ज़्यादा एंजॉय करते हैं। दूसरे सब्जेक्ट्स के पीरियड से ज़्यादा वेट हमें किसका होता है? गेम के पीरियड का। हमें हिंदी पीरियड का, इंग्लिश के पीरियड का, EVS के, मैथ्स के पीरियड का इतना वेट कभी नहीं होता या इतना एक्साइटमेंट कभी नहीं होता जितना हमारे को वेट या एक्साइटमेंट गेम के पीरियड के लिए होता है, है ना। Do you feel relaxed after the game period? क्या गेम पीरियड के बाद आपको बहुत अच्छा लगता है, रिलैक्स फील होता है, आपका माइंड रिलैक्स होता है? हाँ बिल्कुल होता है, बहुत अच्छा लगता है हमें। Does playing games make you cheerful? क्या गेम खेलने से आप खुश हो जाते हैं? हाँ, Games तो सभी लोगों को खुश कर देते हैं, है ना। Games तो सभी को बहुत पसंद होते हैं। देखते हैं, यस, इन सभी क्वेश्चंस का आंसर है yes. We all really enjoy playing games. हम सभी Games खे-, खेलना पसंद करते हैं। We play games for recreation. हम Games को रिक्रिएशन के लिए, पुनर्निर्माण के लिए, सब चीज़ें सीखने के लिए खेलते हैं। Playing games keeps us fit and healthy also. Games खेलने से हम फिट रहते हैं, हेल्दी रहते हैं, बीमार नहीं होते हैं ज़्यादा। ठीक है, तो देखो जैसे ये बच्चे हैं ना छोटे-छोटे, ये अलग-अलग गेम खेल रहे हैं, कैरम खेल रहे हैं, ये इनका कोई अपना गेम चल रहा है, ये कुछ लूडो जैसा कुछ खेल रहे हैं, है ना। तो देखते हैं, what do you do in your leisure time? What do you do in your leisure time? Leisure का मतलब होता है फ्री टाइम, है ना। जब आप फ्री हों, कुछ काम नहीं कर रहे हों, ऐसे टाइम को कहेंगे हम फ्री टाइम। जैसे आप अपनी स्टडी our से फ्री हो चुके हैं, आपको होमवर्क वगैरह कंप्लीट हो चुका है, आप सो भी नहीं रहे, खाना भी नहीं खा रहे, तो आपका बिल्कुल लेज़र टाइम बचा हुआ है। तो उसमें आप क्या कम करते हैं, जनरली आप गेम खेलते हैं, है ना। बहुत से बच्चे आजकल मोबाइल देखते हैं, टीवी देखते हैं, वो इतना अच्छा यूज़ नहीं है, उससे बेटर है आप Games खेलें। तो Games में जैसे देखते हैं, After completing their homework some childrens prefer to play games like carrom, chess, ludo etcetera. अपना होमवर्क कंप्लीट कर लेने के बाद कुछ बच्चे, सम चिल्ड्रन, कुछ बच्चे प्रीफर करते हैं कि वो गेम खेलें। कौन से गेम? जैसे कैरम बोर्ड, चेस, शतरंज है ना, लूडो, इस तरह के Games खेलना बच्चों को पसंद होता है। ड्यूरिंग समर वेकेशंस, जब समर वेकेशंस होती है ना लगभग टू मंथ की, मई और जून मंथ में एग्ज़ाम्स के बाद और न्यू सेशन स्टार्ट होने के पहले, तो वो वाला टाइम तो बच्चे ज़्यादातर Games खेलने में ही बिताते हैं। अब इनमें से जो ऊपर डिस्क्राइब किए गए हैं ना, कैरम, चेस और लूडो, सब कवर्ड एरिया के अंदर खेलते हैं हम, रूम्स के अंदर खेलते हैं, डोर्स के अंदर खेलते हैं, इसलिए इन Games को बोला जाता है इनडोर्स गेम, क्योंकि ये डोर्स के अंदर खेले जाते हैं, कवर्ड एरिया में खेले जाते हैं, इसलिए इन सभी Games को क्या बोलेंगे हम? इंडोर Games. ठीक है, तो these are called indoors game because they can be played easily in our homes only. हमारे घरों में इनको हम आसानी से खेल सकते हैं, इसलिए इन्हें इंडोर गेम कहेंगे। इनके लिए कोई बहुत बड़े ग्राउंड की नीड नहीं है। ठीक है, और ये जो सब हमने गेम देखे, कैरम, चेस, लूडो, इनमें किसी तरह की फिजिकल एक्टिविटी की भी ज़रूरत नहीं है, केवल ये मेंटल गेम है। There is no physical activity required in these games. मतलब ऐसा नहीं कि हमें भागना पड़ रहा है, उछलना पड़ रहा है, है ना। These games are fun without run. ये सभी गेम ऐसे हैं जिनमें हमें दौड़ना भागना नहीं पड़ रहा और हम मज़े करते हैं ना। जैसे हम ताश खेलना अगर कभी देखें, प्लेइंग कार्ड्स, ठीक है, लूडो हो ही गया, कैरम हो ही गया, चेस हो गया, तो ये सभी ऐसे इंडोर्स गेम हैं जिनके अंदर हमें किसी तरह की फिजिकल एक्टिविटी नहीं करनी पड़ती। ठीक है, उसके बाद अपन देखते हैं कि क्या सारे इंडोर Games ऐसे ही हैं जिसमें कोई फिजिकल एक्टिविटी ना करनी पड़े? नहीं, ऐसा नहीं है। कुछ इंडोर Games ऐसे हैं जिनमें फिजिकल एक्टिविटी करनी भी पड़ती है। देखते हैं, badminton, table tennis etcetera also played in a covered area. Badminton और टेबल टेनिस को भी हमें कवर्ड एरिया में खेलना होता है, है ना। कौन कौन सा गेम? बैडमिंटन, टेबल टेनिस। ये can you tell why are these games played in cover area? क्या आप कह सकते हैं कि ये कवर्ड एरिया में क्यों खेलते हैं? क्योंकि जैसे बैडमिंटन की जो शटल कॉक है ना, ये बाहर की एयर से है ना डिफ्लेक्ट हो सकती है, तो अगर हम इसे अनकवर्ड एरिया में खेलेंगे तो जब बहुत तेज़ हवा चल रही होगी ना, तब हम प्रॉपर नहीं खेल पाएंगे। इसी तरह से टेबल टेनिस की जो बॉल होती है, टीटी बॉल, वो भी बहुत हल्की होती है, तो उससे भी कवर्ड एरिया में ही प्रॉपर अनबायस्ड रिजल्ट हमें को मिल पाएगा। इसलिए बैडमिंटन और टेबल टेनिस दोनों ही इंडोर गेम हैं। कैसे गेम हैं? इंडोर। लेकिन ऐसे इंडोर Games हैं जिनमें फिजिकल एक्टिविटीज़ होती है, फिजिकल एक्टिविटीज़ जिसमें रिक्वायरमेंट होती है, जबकि चेस, कैरम, ये ऐसे इंडोर Games है लूडो जिनमें फिजिकल एक्टिविटी नहीं होती है। तो आपको ये ध्यान रखना है कि जो बैडमिंटन है वो इंडोर गेम है, टेबल टेनिस है वो भी इंडोर गेम है, ये आउटडोर गेम नहीं है क्योंकि इनको कवर्ड एरिया में खेला जाता है और कवर्ड एरिया में इसलिए खेला जाता है ताकि इनकी जो शटल कॉक या बॉल है, टीटी बॉल, वो एयर से डिफ्लेक्ट ना हो, ठीक है। These indoor games involves lot of physical activity. तो ये दोनों ही और इस तरह के कुछ और इंडोर Games हैं जिनमें बहुत ज़्यादा फिजिकल एक्टिविटी की ज़रूरत हमें पड़ती है, ठीक है। अब आगे देखते हैं, some children love to play outdoor game. कुछ बच्चे इंडोर गेम खेलना पसंद करते ही थे, कुछ बच्चे, बहुत सारे बच्चे आउटडोर गेम खेलना भी पसंद करते हैं, घर के बाहर जाकर खेलना चाहते हैं वो, जैसे कि क्रिकेट, हॉकी, फुटबॉल, ठीक है। तो क्रिकेट, हॉकी, फुटबॉल ऐसे Games हैं जिनको बाहर बड़े ग्राउंड में खेला जाता है, तो इन्हें आउटडोर Games कहा जाएगा। Games make us healthy. Games हमें क्या करते हैं, हेल्दी बनाते हैं। तो अगर आपसे पूछा जाए कि Games के बेनिफिट क्या हैं, तो एक बेनिफिट तो है कि Games हमें हेल्दी बनाते हैं। They also make our mind cheerful. वो हमारे माइंड को खुश भी कर देते हैं और रिलैक्स भी कर देते हैं। In this way games make us fit for studies. तो जब हमारा माइंड रिलैक्स रहेगा, चीयरफुल रहेगा, तो हमारा पढ़ाई में भी अच्छा मन लगेगा। इसलिए Games हमें स्टडीज़ के लिए फिट बना देते हैं, ठीक है। अब जैसे इसमें कुछ थिंक एंड राइट वाले क्वेश्चन है, आप खुद ट्राई करके देखना इनको। जैसे make a list of five indoors and outdoor games. Five indoors game कौन कौन से हैं आप खुद, आपको खुद सोचना है। For example carrom, chess, ludo तो हो ही गए, टू Games और सोचने हैं, अभी अपन ने देखे भी थे, चलो मैं बता ही देता हूँ आपको, टेबल टेनिस और बैडमिंटन। अब आउटडोर Games में क्या-क्या हो सकते हैं, क्रिकेट हो सकता है, हॉकी हो सकता है, फुटबॉल हो सकता है, लॉन टेनिस हो सकता है, और इसके अलावा रग्बी हो सकता है, खो खो हो सकता है, कबड्डी हो सकता है, है ना। Have you ever played an outdoor game? क्या आपने कभी कोई आउटडोर गेम खेला है? हाँ, सभी ने खेला होगा लगभग। Do you know the rules for playing any games? तो आप जो गेम खेल रहे हैं ना, उनके कुछ ना कुछ रूल्स आपको पता होने चाहिए। जैसे अगर आप क्रिकेट खेल रहे हैं तो आपको पता होना चाहिए कि वाइड बॉल किसे कहेंगे, नो बॉल किसे कहेंगे, लेग बाई क्या होता है, बाई क्या होता है, पिच किसे कहते हैं, विकेट्स किसे कहते हैं, रन आउट क्या है, है ना। इसी तरह से अगर आप कबड्डी खेल रहे हैं तो आपको बॉक लाइन का, बोनस लाइन का, एंड लाइन का, लॉबी का, रेडर, ये सब चीज़ें पता होनी चाहिए। कितने Games, कितने प्लेयर्स चाहिए किस गेम में खेलने के लिए, तो ये सब आपको आइडिया वहाँ पे रूल्स का होना चाहिए। अब अगला सेक्शन हमारा वही है, follow the rules. When we play game, जब हम गेम खेलते हैं, समटाइम्स कभी-कभी we commit mistakes unknowingly, हम कुछ मिस्टेक्स कर देते हैं अनजाने में। अननोइंगली का मतलब है अनजाने में।
और कभी-कभी जानबूझ के करते हैं। Sometimes the player himself और herself tries to cheat. कभी-कभी प्लेयर खुद ही चीटिंग करने की कोशिश करता है जीतने के लिए, है ना। जैसे मान लो क्रिकेट खेल रहा है, किसी के बैट टच के बैट टच होकर बॉल पीछे चली गई कीपर के पास और वो बोला नहीं नहीं मेरा तो बैट ही टच नहीं हुआ, मैं आउट नहीं हूँ, ऐसा बोलता है, है ना। तो ये चीटिंग करने की कोशिश हुई जानबूझकर। तो ऐसी चीज़ें हो जाती है। तो देखते हैं आगे। We often, we often make arguments with the members of the opponent team. और ऐसी टाइम पे हम क्या होते हैं, अपोनेंट टीम के साथ झगड़ा करने लग जाते हैं, आर्ग्यूमेंट करने लग जाते हैं कि नहीं आउट नहीं हूँ मैं, नहीं मैं तो ठीक हूँ, मैं जीता हूँ, मैं हारा नहीं हूँ, etcetera. Some common examples are, कुछ कॉमन एग्जाम्पल है ऐसे हम the ball did not touch my bat, ball तो मेरे बैट के टच ही नहीं हुई, मैं आउट नहीं हूँ। He did not touch me, kabaddi में कह सकते हैं कि नहीं वो मुझे बिना टच करके चला गया, मैं आउट कैसे हुआ। Bonus line is not clear, bonus line के आर पार नहीं गए तो एक्स्ट्रा पॉइंट नहीं मिलना चाहिए। I have cross the bonus line etcetera. और जो रेडर है वो कह सकता है कबड्डी में कि मैंने तो बोनस लाइन क्रॉस कर ली, मुझे पॉइंट मिलना चाहिए। तो इस तरह के आर्ग्यूमेंट्स चलते रहते हैं। टू अवॉइड सच प्रॉब्लम्स, इस तरह की प्रॉब्लम्स को अवॉइड करने के लिए पहला तो सभी जो Games हैं उनके सेट ऑफ रूल्स होने चाहिए और सभी प्लेयर्स को उन सेट ऑफ रूल्स को फॉलो करना चाहिए। उस गेम के जो भी रूल्स हैं ना वो उन्हें पता भी होना चाहिए और उन्हें वो फॉलो भी करें, ऐसा होना चाहिए। In case of unfair play, अगर कोई अनफेयर खेलता है, कोई भी प्लेयर ऐसे करता है कि वो चीटिंग करता है, अनफेयर प्ले करता है, तो प्लेयर को क्या करना चाहिए, पेनल्टी मिलनी चाहिए, पे-, आ, कोई ना कोई उसे पनिशमेंट मिलना चाहिए, है ना। तो player may be penalise for committing a foul, ठीक है। ये जैसे कि उसे आउट कर दिया जाए या उसे कहा जाए कि अब थोड़ी देर तक आप गेम नहीं खेल सकते, या ये कहा जाए कि अब आप अगला गेम भी नहीं खेल सकते, है ना। तो इस तरह के पेनल्टीज मिलना चाहिए अगर वो अनफेयर प्ले करता है। Before playing a game the player must know the rules of the game. खेलने से पहले प्लेयर्स को गेम के रूल्स तो पता होने ही चाहिए कि जो वो गेम खेल रहा है उसमें कौन-कौन से रूल्स अप्लाई होंगे। फिर एक और इम्पॉर्टेंट चीज़, अ रेफरी और an umpire is also needed in a game. तो गेम के अंदर एक रेफरी और अंपायर का होना भी बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। अंपायर या रेफरी करता क्या है, कहीं भी कोई डिस्प्यूट होता है अगर दोनों टीम्स में जो खेल रही है तो उनको रिजॉल्व करने की अथॉरिटी अंपायर के पास होती है। अंपायर अपना डिसीजन देता है, वो दोनों टीम्स को मानना पड़ता है। अंपायर का अनबायस्ड होना ज़रूरी है, मतलब ऐसा नहीं होना चाहिए कि अंपायर या रेफरी दोनों में से किसी एक टीम को सपोर्ट कर रहा हो, नहीं, दोनों टीम्स के लिए उसका सपोर्ट या अपोज इक्वल होना चाहिए, ठीक है। आगे देखें, He or she ensure that the game is being played according to the rule. तो उन्हें एक चीज़ तो ये ध्यान रखना चाहिए कि जो गेम है वो अंपायर के लिए बोल रहे हैं, अंपायर को इस चीज़ का ध्यान रखना होगा कि जो गेम खेला जा रहा है दो टीम्स के बीच में, टू प्लेयर्स के बीच में या मैनी प्लेयर्स के बीच में, तो वो बिल्कुल प्रॉपर रूल से खेला जा रहा है। दूसरा, the decision of the referee umpire is final. ये भी ध्यान रखना होगा कि जो अंपायर जो आपने सेलेक्ट किया है उन्हीं का डिसीजन फाइनल है। अब खो खो के बारे में यहाँ पे थोड़ा सा बताया गया है कि खो खो में क्या होता है। खो खो में टू टीम्स होती है, दोनों टीम्स में ट्वेल्व ट्वेल्व प्लेयर्स होते हैं। कितने? ट्वेल्व प्लेयर्स होते हैं, लेकिन एक बार में नाइन प्लेयर्स ही खेलते हैं, है ना। फिर आगे, there are two innings in a match. एक मैच में टू इनिंग्स होती है, एक बार रनर बनता है, एक बार डिफेंडर बनते हैं, ठीक है। Total area needed is thirty metre into ninety metre. Total area कितना नीडेड होता है? Thirty metre into nineteen metre, यानी कि थर्टी मीटर लेंथ हो जाएगी और नाइन्टी मीटर इसकी विड्थ हो जाएगी। उसके बाद the game consist of numerous defence and chasing skill. इस वाले गेम में बहुत सारे चेस यानी कि जो पकड़ने वाला होता है और जो भागने वाला होता है, उन दोनों की बहुत इंपॉर्टेंट स्किल्स काम में आती है। चलो अब आगे देखते हैं। आगे है a player may get hurt while playing a game. जब एक प्लेयर एक गेम खेल रहा होता है ना, तो हो सकता है उसकी चोट लग जाए। हर्ट का मतलब होता है चोट लगना, ठीक है। कोई भी चीज़ की लग जाती है ना, उसके ब्लड वगैरह भी आ सकता है, उसके स्वेलिंग भी आ सकती है, गेम खेलते हुए लग जाती है, है ना। तो देयरफॉर इसलिए in the school field, school field में हमें फर्स्ट एड किट रखना पड़ता है। क्या रखना पड़ता है? First aid. Hindi में से बोलेंगे प्राथमिक उपचार वाला जो किट है, यानी कि जो इनिशियली लग जाती है ना तो थोड़ा सा उसका ट्रीटमेंट हमें करना पड़ता है, उसको बोलते हैं first aid kit. It is an essential item during inter school competition. जब भी हम दो स्कूलों या एक से, दो से ज़्यादा स्कूलों के बीच का कंपटीशन रखते हैं तो ज़रूरी है कि हम फर्स्ट एड किट वहाँ पे मेंटेन करके रखें। Following items are there in first aid kit. First aid kit में कौन-कौन से आइटम्स होने चाहिए वो ब-, मैं बता देता हूँ आपको। एक तो होना चाहिए कॉटन, कॉटन यानी कि क्या हो गया, रुई। बैंडेज होना चाहिए, बैंडेज यानी कि वो जो गर्म वाली पट्टी होती है ना, है ना, जिसको कहीं अगर लग गई तो उसको चारों तरफ बांध देते हैं और लास्ट में उसका वेलक्रो होता है जिससे उसको अटैच कर देते हैं। एक होता है बैंडेड, तो बैंडेड वही बैंडेज जो छोटे से फॉर्म में होती है जिस पे एडेसिव लगा हुआ होता है, तो छोटा सा कट लग जाता है ना तो अपन बैंडेज लगा देते हैं वहाँ पे वो।
फिर तो जो एडेसिव बैंडेज है उसे अपन बैंडेड कहेंगे। फिर आगे आता है एंटीसेप्टिक लोशन और क्रीम। तो अगर कहीं अपन को एंटीसेप्टिक लोशन या क्रीम की भी ज़रूरत पड़ जाती है, जैसे आयोडीन सॉल्यूशन कहीं कट वगैरह लग गया है ना। उसके अलावा pain killer spray, pain killer भी जैसे दर्द हो रहा है ना तो फिर अपन मसल मस्कुलर पेन होने लग गया तो पेन किलर का स्प्रे जैसे मूव का आ गया, वोलिनी का आ गया, इस तरह के जो स्प्रे है अपन कर सकते हैं। क्रीप बैंडेज भी अपन वहाँ पे लगा सकते हैं, है ना। क्रीप बैंडेज वही बांधने जैसा हो गया, जो नॉर्मल अपन क्रीप बैंडेज आती है कॉटन क्लॉथ की, नॉर्मल बैंडेज इलास्टिक बैंडेज भी आ सकती है, ठीक है। और ग्लूकोज पाउडर भी ज़रूरत पड़ती है हमें, किसी को डिहाइड्रेशन हो गया तो फटाफट से ग्लूकोज पाउडर पिला सकते हैं, जिससे डिहाइड्रेशन नहीं होगा, पानी की कमी नहीं होगी, ठीक है। If any player is injured, अगर कोई भी खिलाड़ी खेलते हुए अगर उसके चोट लग जाती है तो गेम is stop, तो गेम को थोड़ी देर के लिए रोक लिया जाता है। और सभी स्पोर्ट्समैन क्या ट्राई करते हैं कि जिसकी चोट लग गई, इंजर्ड जो हो गया, उसकी हेल्प की जाए। In addition to this inter school competitions require many more arrangement. इनके साथ साथ इंटर स्कूल कंपटीशन जब होता है ना तब और भी बहुत सारे अरेंजमेंट्स करने पड़ते हैं। जैसे फर्स्ट एड किट तो हो ही गया, और क्या क्या अरेंजमेंट करने पड़ते हैं वो देखते हैं। Some of items needed are, कुछ आइटम्स जिनकी नीड होती है वो होता है स्कोर बोर्ड, है ना, जिसमें स्कोर रख लिखते हैं अलग अलग टीम्स अलग अलग प्लेयर्स का, एक रिजल्ट चार्ट कि कौन जीता कौन हारा, एक रखते हैं चेयर्स, टेबल्स, मेजरिंग टैप, है ना, मेजरमेंट करने के लिए जैसे कोर्ट की लेंथ मेज़र करनी एटसेट्रा, स्ट्रिंग रस्सी रखते हैं, चौक रखते हैं एटसेट्रा, मार्किंग करने के लिए सारी चीज़ें हमें रखने पड़ती है। Sometimes in a sport meet, sport meet का मतलब होता है कोई जो स्पोर्ट्स का इवेंट होता है ना उसको अपन जनरली स्पोर्ट्स मीट कहते हैं। तो sometimes in a sport meet cultural programme also organised, cultural programmes are also organised. कभी कभी स्पोर्ट्स मीट में कल्चरल प्रोग्राम भी ऑर्गेनाइज किया जाता है, जैसे स्पोर्ट्समैन की इनॉग्रेशन सेरेमनी जब होती है या लास्ट में अवार्ड सेरेमनी होती है तो वहाँ पे कल्चरल प्रोग्राम यानी कि जैसे डांस हो गया, सिंगिंग हो गया, कोई दूसरी टैलेंट किसी के पास है जो उसे शोकेस कर रहा है, तो ऐसे प्रोग्राम को कल्चरल प्रोग्राम कहा जाता है। तो कभी-कभी स्पोर्ट्स मीट के ड्यूरेशन में जनरली इनॉग्रेशन या रिवॉर्ड सेरेमनी के टाइम पे इनको ऑर्गेनाइज किया जाता है। It is specially done in panchayat samiti games और डिस्ट्रिक्ट Games. तो पंचायत समिति के Games होते हैं, डिस्ट्रिक्ट Games होते हैं, तो इनमें जनरली क्या किया जाता है, एक कल्चरल प्रोग्राम भी ऑर्गेनाइज किया जाता है। The host school और organisation makes proper arrangement for the staging Staying members of guest team. जो होम होस्ट स्कूल होती है ना या होस्ट ऑर्गेनाइजेशन होती है जो बाहर से खिलाड़ियों को बुला रही होती है गेम खेलने के लिए, तो वो ऑर्गेनाइजेशन बाहर से आने वाली टीम्स के प्लेयर्स को रहने का प्रॉपर अरेंजमेंट भी करती है कि वो यहाँ पे रहेंगे, यहाँ पे सोएंगे, है ना, यहाँ पर उनका खाना खाना होगा। तो वो सारी फैसिलिटीज़ का अरेंजमेंट करना किसकी जिम्मेदारी होती है? होस्ट स्कूल की जिम्मेदारी होती है। आगे, this promotes feeling of unity and cooperation. इससे जो, अ, एक फीलिंग जनरेट होती है कि हम सब यूनाइट हैं, एक जैसे हैं और एक दूसरे का कोऑपरेशन हम करते हैं, सहायता हम करते हैं। These sports competition provide good opportunity to local resident of their area to watch various sports skill and cultural program as well. तो वहाँ के आसपास के जहाँ पे ये स्पोर्ट्स एक्टिविटी हो रही है वहाँ के रहने वाले लोकल रेजिडेंट्स यानी कि वहाँ के निवासी, उसके आसपास एरिया के जो लोग रहने वाले हैं उनको अच्छे Games देखने का मौका भी मिलता है और कल्चरल प्रोग्राम देखने का भी उन्हें मौका मिल जाता है, है ना। अब कुछ Games के बारे में देखते हैं। जैसे एक गेम बताया गया है यहाँ पे कबड्डी। तो कबड्डी गेम का देखो यहाँ पे कोर्ट बनाया हुआ है। कबड्डी गेम में एंड लाइंस होती है चारों तरफ और दो वर्टिकल लाइंस होती हैं, है ना। लेंथ सबसे लॉन्गेस्ट जो डायमेंशन है उसकी तरफ, इन दोनों एंड लाइंस और ये वर्टिकल लाइन के बीच में क्या है, लॉबी है। फिर इधर दोनों बीचों बीच एक मिड लाइन होती है जिसे जो इस पूरे ग्राउंड को दो सेक्शन में डिवाइड करता है। एक सेक्शन में एक टीम रहती है, दूसरे सेक्शन में दूसरी टीम रहती है और इधर बोनस लाइन और बॉक लाइन भी, अ, बॉक लाइन भी ड्रॉ की जाती है, दोनों साइड बॉक लाइन और बोनस लाइन। अब इसके कुछ सेट ऑफ रूल्स हैं जिनको अपन वन बाय वन स्टडी कर लेते हैं। पहला, two teams are needed to play kabaddi. अगर कबड्डी खेलनी है तो कम से कम हमें दो टीम्स चाहिए। It is played in a large rectangular area. ये एक बहुत लार्ज, बहुत बड़े रेक्टेंगुलर एरिया में खेला जाता है, है ना। ये है ना रेक्टेंगल, रेक्टेंगल आप जानते हैं ना, तो इस तरह के रेक्टेंगुलर एरिया में इस गेम को खेला जाता है। At one time seven players are there in each team. एक टाइम पर, अ, एक टीम में सात खिलाड़ी इस गेम को खेलते हैं। कितने? गुड्डू इस गेट को लगा दे बेटा। सात खिलाड़ी इस गेम में खेलते हैं। At one time seven players play in. Players from each team takes turns running across the centre line to other team's court. इसमें क्या होता है कि दोनों टीम से जो खिल-, एक एक करके खिलाड़ी है वो सेंट्रल लाइन से दूसरी टीम के कोर्ट की तरफ जाता है। जो खिलाड़ी जाता है ना उसे रेडर बोलते हैं। अब प्लेयर वाइल डूइंग सो, एक प्लेयर जब ऐसा करता है तो उसको कबड्डी कबड्डी रेगुलरली बोलना पड़ता है। The player has to cross the baulk line और else the player will be considered out.
तो अगर एक प्लेयर है दूसरी तरफ जाता है दूसरे कोर्ट में, तो वो बिना बॉक लाइन को क्रॉस किए वापस नहीं आ सकता। अगर बिना बॉक लाइन को क्रॉस किए वो वापस आ गया तो ऐसे प्लेयर को आउट करार दे दिया जाता है। In the opponent area there is a bonus line also. Baulk line के लगभग वन मीटर पीछे एक बोनस लाइन भी होती है। तो अगर प्लेयर वहाँ से जाकर वापस आता है तो उसे एक्स्ट्रा पॉइंट वहाँ पे मिल जाता है, जिसको बोलेंगे bonus point. A player has to touch a player of another team and rush back to his side. तो प्लेयर को दूसरी टीम के प्लेयर को टच करके वापस आना पड़ता है, तब तो उसे पॉइंट मिल जाएगा। अगर वो टच करे नहीं आता, टच करके नहीं आता है और बॉक लाइन को क्रॉस करके आ जाता है तो उसे एम्प्टी रेड बोलेंगे। और अगर वो बोनस लाइन को क्रॉस करके आता है तो उसे पॉइंट मिलेगा। और अगर वो बॉक लाइन को भी क्रॉस नहीं करता है और टच भी नहीं करता है तो फिर उसे आउट कर देंगे। ठीक है, अब आगे देखते हैं। If the player gets caught and fails to reach the central line he will be considered out. कभी कभी ऐसा होता है कि जो प्लेयर है वो सामने वाले प्लेयर को टच कर तो देता है, लेकिन सामने वाले प्लेयर्स उसको पकड़ लेते हैं और सेंट्रल लाइन को क्रॉस नहीं करने देते। तो अगर सेंट्रल लाइन को वो क्रॉस वापस नहीं कर पाया, रिटर्न नहीं हो पाया अपने कोर्ट की तरफ, तो फिर प्लेयर को आउट मान लेंगे। और अगर ऐसा हो गया कि उन्होंने सामने वाले खिलाड़ियों ने इस रेडर को पकड़ा तो सही, टच किया या रोकने की कोशिश की, लेकिन ये सेंट्रल लाइन को क्रॉस कर गया, तो वो सभी लोग जिसने इन्हें टच किया है या कर रखा है सभी को आउट मान लिया जाता है। इस वाले मैच में टू इनिंग्स होती है ट्वेंटी ट्वेंटी मिनट्स की। ट्वेंटी मिनट्स के बाद ब्रेक होता है, यानी कि ट्वेंटी मिनट की एक इनिंग होती है, फिर टेन मिनट का ब्रेक होता है, फिर ट्वेंटी मिनट की इनिंग होती है। दोनों इनिंग्स में जो प्लेयर दोनों टीम से वो अपने अपने कोर्ट को एक्सचेंज कर लेते हैं। अब आगे देखते हैं, ये तो कबड्डी के बारे में हो गया। अब ये पूछा जा रहा है I love games because, मुझे Games पसंद क्यों हैं? तो उसके कुछ आंसर्स हैं। Games are good for our health, games हमारी हेल्थ के लिए अच्छे होते हैं। Games make us discipline, game हमें डिसिप्लिन बनाते हैं, अनुशासित बनाते हैं। We learn planning and preparation for events, हमें आ, किसी भी इवेंट के लिए प्लानिंग करना और प्रिपरेशन करना भी ये सिखाते हैं कि कोई भी इवेंट होने वाला है तो हम उसके लिए पहले से कैसे प्रिपेयर रहें। आगे, games help in the development of qualities like brotherhood, leadership and sportsmanship. तो Games ये क्वालिटी डेवलप करते हैं कि हम ब्रदरहुड, भाईचारा या नेतृत्वशीलता, खेलने की भावना, इन सबको Games बढ़ाते हैं। अब आगे पॉइंट है स्पोर्ट्समैनशिप। तो स्पोर्ट्समैनशिप क्या है उसके बारे में थोड़ा सा जान लेते हैं।
पर लिखा हुआ है action speak louder than words. बहुत सारी बार वर्ड से ज़्यादा इम्पोर्टेंट है कि आपने किस तरीके से बिहेव किया है, आपके एक्शंस क्या हैं। आपको कहने की भी ज़रूरत नहीं पड़ती कि आप अच्छा काम कर रहे हैं या नहीं, सामने वाले आपके एक्शंस से ही समझ जाते हैं। देखते हैं, one of the most important goal of games sport is to promote the sense of healthy sportsmanship. तो गेम का एक बहुत इंपॉर्टेंट गोल ये है, लक्ष्य ये है कि हम इस हेल्दी स्पोर्ट्समैनशिप के सेंस को प्रमोट कर सकें, यानी कि लोग स्पोर्ट्समैनशिप को समझें कि स्पोर्ट्समैनशिप है क्या। तो स्पोर्ट्समैनशिप वास्तव में है क्या, उसके बारे में डिटेल नेक्स्ट पैरा में है। Respect all your teammates, opponents, coaches, officials. तो जितने भी ऑफिशियल्स हैं, जैसे एम्पायर्स है, रेफरी हैं, आपकी टीम के कोच है, दूसरी टीम के कोच हैं, आपकी खुद के टीममेट्स है, अपोनेंट्स हैं, उन सभी की आपको रेस्पेक्ट करनी है, पहली चीज़। तो ये है रेस्पेक्ट ऑल स्पोर्ट्समैनशिप का बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट है। दूसरा है behaving with dignity is more important than winning a game. आपको ये ध्यान रहना चाहिए कि आपका बिहेवियर बहुत अच्छा है, ये इससे भी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है कि आप गेम जीत रहे हैं या नहीं। यानी कि अगर आप अनफेयर प्ले के साथ गेम जीत रहे हैं तो वो इतना इम्पोर्टेंट नहीं है, आपका जो बिहेवियर है गेम के दौरान वो बहुत सही होना चाहिए। Small things mean a lot, छोटी छोटी चीज़ें भी बहुत इंपॉर्टेंट होती है, जैसे कि appreciate and acknowledge good player of other team. अगर सामने वाली टीम का कोई खिलाड़ी बहुत अच्छा खेल रहा है तो उसका एप्रिसिएशन भी किया जाना चाहिए। ऐसा नहीं करना चाहिए कि सामने वाली टीम का इसका एप्रिसिएशन हम क्यों करें, ठीक है। Congratulate the winner even if you are a loser. अगर आप कोई गेम हार भी जाते हैं तो सामने वाले टीम के प्लेयर्स को या विनर को कॉन्ग्रेचुलेट ज़रूर करना चाहिए, ठीक है। वो जीते हैं, बहुत अच्छा खेले हैं इसलिए जीते हैं, तो उनको कॉन्ग्रेचुलेशन मिलना चाहिए, ताकि जब आप भी कभी जीतें तो आपको भी वो कॉन्ग्रेचुलेट ज़रूर करेंगे, है ना। तो ये अच्छी स्पोर्ट्समैनशिप मानी जाएगी। प्ले फेयर, हैव फन, आपको अच्छे से खेलना है और खेलते वक्त मज़े करना है। आगे concentrate on helping the team and polish your own skill. आपको किस चीज़ पर कॉन्सेंट्रेट करना है, खुद की स्किल्स को डेवलप करने में और अपनी टीम की हेल्प करने में आपको कॉन्सेंट्रेट यहाँ पे करना है। There should not be any discrimination. अच्छा, एक और इम्पोर्टेंट पॉइंट लिखा हुआ है, participation is more important than than winning. खेलना ज़्यादा इम्पोर्टेंट है किससे, जीतने से, ठीक है। There should not be any discrimination, किसी भी तरह का डिस्क्रिमिनेशन, भेदभाव नहीं होना चाहिए। तो देखते हैं, we should not make any difference between two players. हमें कभी भी दो प्लेयर्स के बीच में किसी तरह का डिफरेंस नहीं बनाना चाहिए। It means we should treat all equally and we should not be biased. हमें सभी प्लेयर्स को इक्वली ट्रीट करना चाहिए और बायस हमें, बायस का मतलब होता है एक प्लेयर को ज़्यादा सपोर्ट करना, एक प्लेयर को कम सपोर्ट करना, ऐसा नहीं होना चाहिए। Each player should get a chance to play, सभी प्लेयर्स को खेलने का चांस मिलना चाहिए, है ना। अपने आप को साबित करने का, प्रूव करने का चांस मिलना चाहिए। There is no place for caste, creed, race और रिलीजन इन Games. किसी भी गेम के अंदर कास्ट का, यानी कि जाति का, संप्रदाय का, काला गोरा, ऊंचा नीचा, भेदभाव धर्म का, इनका नहीं होना चाहिए। किसी भी तरह का कास्ट, क्रीड, रेस और रिलीजन्स का डिफ्रेंसिएशन गेम में होना ही नहीं चाहिए। Nowadays most of the games are played by both boys and girls. आजकल ज़्यादातर Games जो हैं वो बॉयज़ के साथ साथ गर्ल्स भी खेलने लगी। जैसे पहले क्रिकेट अगर केवल बॉयज़ ही खेलते थे, तब गर्ल्स वाला क्रिकेट भी आने लगा है। टेनिस, टेबल टेनिस हो या लॉन टेनिस हो या बैडमिंटन हो या कैरम हो या चेस हो या शूटिंग हो या रेसिंग हो, सभी तरह के Games में जितने बॉयज़ पार्ट कर लेते हैं उतने गर्ल्स भी अब पार्ट लेने लगी हैं। Now people have realized that the girls are equally agile, fast and alert. अब पीपल्स ये समझ चुके हैं कि गर्ल्स भी उतनी ही एजाइल हैं, फुर्तीली हैं, तेज हैं, अलर्ट हैं जितने कि बॉयज़ होते हैं। पहले ऐसे माना जाता था कि गर्ल्स ये सब Games नहीं खेल सकती, पर गर्ल्स ने अपने आप को प्रूव किया है कि वो ये सब Games खेल सकती हैं। Girls have proved their worth in many games. बहुत सारे Games में गर्ल्स ने अपनी अपनी वर्थ को प्रूव ज़रूर किया है। अब उसके बाद कुछ क्वेश्चंस हैं, कुछ टेक्स्ट क्वेश्चंस हैं, इनको आप बुक से देख सकते हैं। अपन छोटे-छोटे क्वेश्चंस को ट्राई कर लेते हैं ताकि टाइम ज़्यादा ना लगे। Classify the following games into indoor games and outdoor games. इनको इंडोर और आउटडोर गेम में क्लासीफाई करना है। तो जैसे सॉकर है तो ये तो आउटडोर गेम है, चेस है इंडोर गेम है, हॉकी जो है ये आउटडोर गेम है, बैडमिंटन हमारा इंडोर है, लूडो इंडोर है, टेबल टेनिस इंडोर है, चौपड़ लूडो जैसे ही गेम होता है ये भी इंडोर है। फिर कुछ स्पेलिंग्स हमें कंप्लीट करनी है, जैसे कि खो खो है ना, एच एच ओ लिखा हुआ है तो खो खो आएगा, के एच ओ के एच ओ खो खो। अगला जो गेम है उसकी स्पेलिंग आ रही है हॉकी वाली, H O C के ई वाई। फिर soccer, S O double C E R, soccer मतलब फुटबॉल कह सकते हो आप। और एक और लास्ट है basketball, B A S के ई टी, बास्केटबॉल, ठीक है। अब ट्रू और फॉल्स वाले क्वेश्चन है। There are 11 players in each team in kabaddi match, नहीं 7 प्लेयर्स ही होते हैं इसलिए ये फॉल्स है। Badminton is an outdoor game, नहीं फॉल्स है, बैडमिंटन एक इंडोर गेम है, कवर्ड एरिया में से खेला जाता है। We should not appreciate good play of our opponent, हमें क्या अपने अपोनेंट के गुड प्ले को अप्रिशिएट नहीं करना चाहिए? बिल्कुल करना चाहिए। अगर कोई सामने वाला अच्छा खेल रहा है तो उसका अप्रिसिएशन स्पोर्ट्समैनशिप के अंदर आता है, तो ये स्टेटमेंट फॉल्स है, हमें ऐसा करना चाहिए, ठीक है।
और फिर कुछ टू क्वेश्चंस और है, girls can also play kho kho, क्या गर्ल्स भी खो खो खेल सकती हैं? बिल्कुल खेल सकती हैं, और खो खो ही नहीं, ज़्यादातर Games अब गर्ल्स और बॉयज़ दोनों खेल सकते हैं। Soccer is an indoor game, नहीं, सॉकर तो बड़े ग्राउंड में बाहर खेला जाता है, तो ये तो आउटडोर गेम है। तो इस तरह अपन ने ये क्वेश्चंस ट्राई किए हैं, आप इन्हें देखिए। Thank you.